Good morning students. Today in this video we'll start a new chapter that is ratio, proportion and unitary method. In today's video we'll, we'll be discussing the topic only ratio. Ratio है क्या? रेशियो की जब डेफिनेशन की बात करें तो रेशियो मीन्स जब हम दो चीज़ों का रिलेशन देखते हो या फिर किसी भी दो चीज़ का कंपैरिजन करते हो तो हम क्या बोलते हैं कि हम रेशियो फाइंड कर रहे हैं। जब भी किसी दो चीज़ का कंपैरिजन करते हैं तो उसे हम क्या बोलते हैं? रेशियो बोलते हैं। तो हम क्या बोल सकते हैं कि we are finding the ratio. अगर हम दो किसी दो, दो चीज़ का कंपैरिजन करते हैं तो we can say that we are finding the ratio. So इसका एग्जाम्पल हो सकता है if I tell you कि in a class, in a class there are 25 girls and 30 boys. ठीक है, एक क्लास है जिसमें number of girls are 25 and number of boys are 30. We have to find the ratio of, find the ratio of boys to the number of boys to the number of girls, and second find the ratio of, ratio of number of girls to the total students, to the total students. ठीक है, नंबर ऑफ गर्ल्स दिया हुआ है 25 and number of boys is 30. We have to find the ratio of number of boys to the number of girls. तो नंबर ऑफ बॉयज कितने हैं? Number of boys is 30 and number of girls is 25. तो रेशियो हमें निकालना है क्या? Number of boys to the number of girls. तो इसमें क्या करेंगे कि पहले नंबर ऑफ बॉयज़ लिखेंगे, क्योंकि यहाँ पे number of boys to the number of girls निकालना है, तो नंबर ऑफ बॉयज़ को पहले लिखेंगे, यहाँ पे 30 लिखेंगे। क्यों 30 लिखेंगे? क्योंकि यहाँ पे नंबर ऑफ बॉयज़ पहले निकालना है। 2, जब 2 रहे तो इस साइन को क्या बोलते हैं? 2 बोलते हैं। ठीक है, इस कोलोन साइन को क्या बोलते हैं? 2 बोलते हैं, इस 2 बोलते हैं या फिर 2 बोलते हैं। ठीक है, एंड नंबर ऑफ गर्ल्स को कहाँ रखना है? बाद में रखना है। तो नंबर ऑफ गर्ल्स कितनी है हमारी? 25। ठीक है, तो 30 is to 25, इसको हम लोग सिंपलेस्ट फॉर्म में ही कर सकते हैं। तो ये सिक्स के टे-, फाइव के टेबल में, फाइव के टेबल में सिक्स टाइम्स और ये फाइव के टेबल में फाइव टाइम्स। तो इसका रेशियो क्या आया, सिक्स इज टू फाइव। और we can write it like this also, thirty by twenty five. Boys का पहले लिखना था तो बॉयज़ का मैंने ऊपर लिखा और गर्ल्स का नीचे लिखना, बाद में लिखना था तो नीचे लिखा, और थर्टी और ट्वेंटी फाइव हुआ। इसको हम लोग सिंपलेस्ट फॉर्म में करेंगे तो क्या हो जाएगा, ये सिक्स टाइम्स में, ये फाइव टाइम्स में, ये क्या बन जाएगा, six by five, we can write it six is to five. ठीक है, सेकेंड में देखिए फिर क्या हमें निकालना है, find the ratio of number of girls to the total students. Number of girls तो हमें पता है कि ट्वेंटी फाइव है, टोटल स्टूडेंट्स है तो टोटल स्टूडेंट्स क्या है, total number of students, total number of students will be thirty plus twenty five, that will be fifty five. अब हमें रेशियो निकालना है इसका, तो किसको ऊपर रखेंगे, किसको पहले रखेंगे, नंबर ऑफ गर्ल्स को पहले रखेंगे। पहले कौन नंबर ऑफ गर्ल्स आ गया, तो नंबर ऑफ गर्ल्स कितना है, ट्वेंटी फाइव है। ठीक है, इस टू का साइन देंगे, टोटल नंबर ऑफ स्टूडेंट्स को बाद में रखेंगे, नीचे रखेंगे या फिर बाद में लिख सकते हैं, that is fifty five. Simplest form में किए तो ये फाइव के टेबल है फाइव टाइम्स में और ये इलेवन टाइम्स में, ये क्या बन जाएगा, फाइव इज टू इलेवन। ठीक है, यहाँ पे हम रेशियो के बारे में क्या समझे, ratio is comparison of two things. यहाँ फर्स्ट क्वेश्चन में हमने निकाला ratio of boys to the number of, ratio of number of boys to the number of girls. तो यहाँ पे बॉयज और गर्ल्स का रेशियो हमने निकाला six is to five. Second question में था हमारा ratio of number of girls to the total students. तो गर्ल्स का पहले लिखे, नेक्स्ट में क्या था, टोटल स्टूडेंट्स था, तो फिफ्टी फाइव को हमने बाद में लिखा और फिर इसको सिंपलेस्ट फॉर्म में करके रेशियो निकाल दिया। ठीक है, now suppose अगर कोई भी रेशियो दिया हुआ है उसे हमें सिंपलेस्ट फॉर्म में करना है। ठीक है, if the question is one litre, we have to, uh, find the ratio, find the ratio in the simplest form, find the ratio in the simplest form, one ratio to seven hundred fifty M L. One litre और सेवन हंड्रेड फिफ्टी एम एल का हमें सिंपलेस्ट फॉर्म में रेशियो निकालना है। लेकिन यहाँ देखिए ऊपर क्या पहले क्या लिखेंगे, वन लीटर है, फिर क्या है सेवन हंड्रेड फिफ्टी एम एल है। ये एक लीटर में यूनिट है, एक मिलीलीटर में यूनिट है। तो सबसे पहले क्या करें कि दोनों हम लोग सेम यूनिट में रखेंगे। यहाँ पे सम नंबर्स था, अब यहाँ पे क्या आया, लीटर एक यूनिट है और एक दूसरा मिलीलीटर यूनिट है। तो क्या करेंगे, लीटर को भी मिलीलीटर में कन्वर्ट करेंगे। तो one litre is equals to थाउजेंड मिलीलीटर, ठीक है। रेशियो किसका निकालना है? One litre to seven hundred fifty millilitre. तो वन लीटर में कितना मिलीलीटर होता है? थाउजेंड मिलीलीटर होता है। टू मतलब हम लोग इस टू का साइन भी दे सकते हैं या फिर ऐसे डिवाइड के फॉर्म में भी लिख सकते हैं। And next is seven hundred fifty M L, यहाँ पे seven hundred fifty M L, ये दोनों एक यूनिट में हो गया, इसको हम लोग कट भी कर सकते हैं। फिर अब इसको सिंपलेस्ट फॉर्म में करना है, ये ज़ीरो से ज़ीरो हुआ और फाइव के टेबल में ये ट्वेंटी टाइम्स में और ये फाइव के टेबल में फिफ्टीन टाइम्स में। फिर से ये फाइव के टेबल में फोर टाइम्स और ये फाइव के टेबल में थ्री टाइम्स, ये क्या आया? Four is to three. So one litre to seven hundred fifty M L का रेशियो क्या आया? Four is to three. See the next video, sorry see the next question. Next question is one dozen to one score. यहाँ पे देखिए दो अलग अलग यूनिट है, एक डजन है और एक स्कोर है। तो इसको पहले हम क्या करेंगे कि इसको नंबर में कन्वर्ट कर देंगे। तो वन डजन में कितना नंबर होता है? कोई भी चीज़ अगर डजन में होता है तो उसको नंबर में करेंगे तो कितना होता है? ट्वेल्व होता है। वन स्कोर में होता है ट्वेंटी। वन स्कोर में क्या होता है? ट्वेंटी, ठीक है। दोनों डिफरेंट यूनिट था तो पहले हम लोग क्या किए, इसको नंबर्स में कन्वर्ट किए। वन डजन में होता है ट्वेल्व और वन स्कोर में होता है ट्वेंटी। तो वन डजन पहले लिखेंगे, that is twelve को ऊपर लिखेंगे, वन स्कोर बाद में है, that is twenty को हम लोग नीचे लिखेंगे। अब इसको सिंपलेस्ट फॉर्म में करेंगे तो ये फोर के टेबल में थ्री टाइम्स और ये फोर के टेबल में फाइव टाइम्स, ये क्या हो गया? थ्री बाई फाइव और we can write it three is to five. It's very much important कि किसी भी चीज़ का जब रेशियो निकाल रहे हैं तो वो सेम यूनिट में रहे। See the next question, eight hours to one day. Simplest form निकालना है, रेशियो का सिंपलेस्ट फॉर्म निकालना है, लेकिन यहाँ पे देखिए आवर्स में यूनिट, एक डे में यूनिट, तो इसमें भी क्या करेंगे कि डे को आवर्स में कन्वर्ट करें तो one day is equals to twenty four hours. अब ये भी आवर्स में, अब ये भी आवर्स में हो गया, तो एट आवर्स को ऊपर लिखेंगे और बाद में ट्वेंटी फोर आवर्स को, तो ये आवर्स से आवर्स गया, कट गया। ये एट के टेबल में वन टाइम्स में, ये एट के टेबल में थ्री टाइम्स है, that is one by three. ये क्या आ गया? वन is to three आ गया, ठीक है। आप लोग को लग रहा होगा कि ये जो रेशियो है, ratio is very much similar to fraction, ratio is very much similar to fraction, but ये ऐसा बिल्कुल भी नहीं है कि रेशियो और फ्रैक्शन सेम चीज़ है। रेशियो क्या होता है? Ratio is comparison of two quantities, two things, ठीक है। जैसे अगर रेशियो की हम बात करें, रेशियो अगर हम बात करते हैं थ्री is to five, अगर हम रेशियो की बात करें थ्री is to five, तो यहाँ पे जो फर्स्ट क्वांटिटी है उसका रेशियो क्या है, थ्री है, three is to five. First quantity क्या है, थ्री है, और सेकंड क्वांटिटी क्या है, फाइव है। अगर टोटल क्वांटिटी की बात करें, टोटल क्या हो जाएगा, total quantity will be eight. ठीक है, फर्स्ट क्वांटिटी का क्या है, first quantity is three and second quantity is five. अगर टोटल क्वांटिटी की बात करें तो थ्री प्लस फाइव क्या हो जाएगा, एट हो जाएगा। तो जब इसको फ्रैक्शन में कन्वर्ट करेंगे तो फर्स्ट का फ्रैक्शन क्या हो जाएगा, थ्री बाई एट हो जाएगा। फर्स्ट का थ्री था तो थ्री ऊपर लिखे और टोटल को हम लोग नीचे लिखते हैं। सेकंड का क्या हो जाएगा, फाइव इज टू एट हो जाएगा। फाइव है तो फाइव और टोटल क्या लिखे, एट लिखे नीचे। ठीक है, बट फ्रैक्शन में क्या होता है कि अगर फ्रैक्शन किस चीज़ का दिया हुआ है, that is suppose three is to five, sorry three by five fraction है ये, तो थ्री बाई फाइव है, मतलब फिफ्थ पार्ट का यहाँ पे बताया हुआ है कि ये थर्ड पार्ट है। कोई भी फाइव पार्ट है, one two three four five, उसका ये थर्ड पार्ट रिप्रेजेंट किया हुआ है। टोटल फाइव, टोटल पार्ट्स कितने हैं इसमें, फाइव है, और उसमें कितना पार्ट रिप्रेजेंट किया हुआ है, थ्री पार्ट रिप्रेजेंट किया हुआ है। तो यहाँ पे रेशियो और जो फ्रैक्शन है, these are very much different. I hope students that you have understood how to solve the ratio, इसको सिंपलेस्ट फॉर्म में कैसे करते हैं। That's all for today, thank you.